सुप्रभातम प्यारे बच्चों, आज हम बाणभट्ट विरचित कादम्बरी के चंद्रापीड़ कथा भाग का 9 से 11 तक गद्यांशों का पठन पाठन करेंगे। प्रारंभ करते हैं। स्थित्वा च किंचित कालम महाश्वेतयाः वदनं विलोक्य मंदस्मितम अकरोत्। स्थित्वा ठहर कर च माने और, किंचित माने कुछ, समय पर महाश्वेता के वदनम माने मुँह को अवलोक्य माने देखकर मंदम स्मितम जैसे मुस्कुराहट, एक तरीके की हास, जैसे अट्टहास होता है तो उसमें हा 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 करते हैं, लेकिन इसमें मंद हास कि कुछ देर वहाँ ठहर कर महाश्वेता के मुख को देखकर चंद्रापीड़ जो है थोड़ा सा मुस्कुरा रहे हैं। यहाँ पर भाव ये है कि चंद्रापीड़ जो है अब अपनी राजधानी वापस लौटना चाहते हैं, तो कादम्बरी और महाश्वेता से अनुमति लेने आए हैं। इस प्रसंग में ये व्याख्या कि कैसे कैसे कादम्बरी उन्हें जाने की अनुमति देती हैं। तो स्थित्वा ठहर कर, च माने और, किंचित माने कुछ, कालम माने समय में, महाश्वेतया महाश्वेता के वदन माने मुख को, विलोक्य माने देखकर, मंद स्मितम थोड़ा सा हंस कर मंद हासम करोत अकरोत करते हैं। असौ तु तावतेव विदिता अभिप्रायः, इस असौ माने इनका, तावतेव इसी भाव से ही कि मंद मुस्कान से ही वो समझ गई हैं, अभिप्राय जान गई हैं। कादम जानकर कादम्बरीम अब्रवीत, कादम्बरी को उन्होंने कहा कि महाश्वेता उनके मंद हंसने से ही क्या समझ गई हैं कि चंद्रापीड़ जो है कादम्बरी से प्रेम करने लगे हैं। सखी जिगमिषति खलु, हे सखी जिगमिषति जाने की इच्छा रखने वाले, खलु निश्चित रूप से, कुमारः कुमार, पृष्ठतः राजचक्रम पीछे से राजचक्र को, अविदित वृत्तांतम दुखम आसते कि बिना न जा अविदित वृत्तांतम नहीं जाना गया है वृत्तांत जिसका, ऐसे दुख ही हो रहे हैं। वो कह रही कि हे कुमार, हे सखी, कुमार जो है जाने की इच्छा कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं? क्योंकि ये बहुत दिनों से अपने घर नहीं गए हैं, तो जो वहाँ के इनका परिवारजन है वो इनके विषय में दुख का अनुभव कर कर रहे हैं। युवयोः और तुम दोनों की, दूर स्थितियोरपि दूर रहते हुए भी, कमलनी कमल बांधवयोरिव, कमलनी और कमल, कमलनी कमल बांधवयोरिव स्थिति प्रेयम, कमलनी के जो बांधव हैं अर्थात सूर्यदेव की स्थिति के समान तुम्हारी प्रीति रहे कि दूर रहते हुए भी, जैसे सूर्य का प्रकाश बहुत दूर से उदित होता है लेकिन पृथ्वी पर पड़ते ही क्या होता है, कमल, ये समय का चक्र है कि जैसे प्रभात होता है तो सूर्य का प्रकाश आता है और कमल पर पड़ता है और कमल का पुष्प खिल उठता है। इसी प्रकार की तुम दोनों में ये प्रीति बनी रहे कि एक दूसरे को देखकर दूर रहते हुए भी आनंद का अनुभव करें। अप्रलयात प्रलय होने पर भी, अतः कि तुम दोनों दूर रहने पर भी तुम दोनों की जो बंधन प्रीति है वो इस तरीके से बने रहे कि जैसे सूर्य और कमल की बनी रहती है। अतः इस कारण से अभ्युनु जानुतु भवती, और इस प्रकार से आप इसको जाने की आज्ञा दें। अथ कादम्बरी, अब इसके बाद कादम्बरी कहती है स्वाधीनो अयम जनः, स्वाधीन है ये, मेरे अधीन नहीं है, मतलब इनका अपना निर्णय है। कुमारस्य कोत्र अनुरोध, यहाँ कुमार मुझसे क्या अनुरोध कर, कर रहे हैं कि इनको देखते ही मैं इनकी हो चुकी हूँ, तो ये मुझसे बड़े जो हैं छोटों से आज्ञा नहीं लेते हैं, बल्कि छोटे लोग जो हैं बड़ों से आज्ञा लेते हैं। इस प्रकार का वो है कि ये मुझसे क्या अनुरोध कर रहे हैं, ये स्वयं नाथ है। इत्यभिधाय, ऐसा कहकर गंधर्व कुमारन, गंधर्व कुमारों को आहूय बुलाकर प्रापयत कुमार, प्रा, प्राप्त कराओ हे कुमार, स्वाम भूमि, इन्हें अपनी भूमि पर पहुंचाओ। इति आदिदेश, ऐसा आदेश देती हैं। जब वो कहती हैं कि ये स्वयं अधीन है, ऐसा जानकर वो क्या कहती है कि गंधर्व कुमारों को बुलाकर कहती है कि महाराज को इनकी भूमि पर पहुंचाओ, क्योंकि वो उनके अतिथि हैं कि अपने आप नहीं जाएंगे, कोई ना कोई हम जैसे छोड़ने जाते हैं, सी ऑफ जैसे हम कहते हैं कि भाई हम उन्हें छोड़ के आ रहे हैं जरा, तो इस तरीके का आदिदेश माने आदेश देती है। चंद्रापीड़ो अपि, चंद्रापीड़ भी, उत्थाय माने उठकर, प्रणम्य प्रणाम करके, प्रथमम महाश्वेताम, और चंद्रापीड़ भी उठकर प्रणाम करके महाश्वेता को, ततः उसके बाद कादम्बरीम देवीम किम ब्रवामि, उसके बाद पहले महाश्वेता को प्रणाम करते हैं, फिर कादम्बरी के सामने खड़े होते हैं और कहते हैं मैं क्या कहूँ, क्योंकि प्रेम जो है निशब्द होता है, उसकी एक अनुभूति होती है, वो जिसे होता है वो ही उसका अनुभव कर सकता है और लोग नहीं कर पाते हैं। तो मैं क्या बोलूँ अब। बहुभाषिणः न श्रद्धन श्रद्धाति लोकः, बहुभाषण बहुत अधिक बोलने वालों पर लोग श्रद्धा नहीं रखते। हे कादम्बरी मैं क्या बोलूं कि जैसे आजकल चलता है कि नहीं मैं बहुत प्रेम करता हूँ, ये करता हूँ, वो करता हूँ, मैं ऐसे कर लूँगा, तो राजा ऐसा नहीं है। जो सात्विक प्रेम है वो बिना भाषा के भी ज्ञात हो जाता है। एक दूसरे की मन की तरंगें हमें ज्ञात हो जाती हैं कि कौन हमसे प्रेम करता है। इस प्रकार का भाव है कि लोग जो है बहुत बोलने वालों पर विश्वास नहीं करते हैं। स्मर्तव्यो अस्मि, स्मरण करने योग्य हूँ मैं। परिजन कथा तो जैसे परिजन तुम्हारे लोग हैं उन कथाओं में, उन वार्ता वार्ताओं में मेरा स्मरण करा जाना चाहिए, करने योग्य हूँ। इति अभिधाय, ऐसा कहकर कन्यांक कन्यकांतः पुरात निर्जगाम, ऐसा कहकर कन्या के उस घर से निकल जाता है। कन्याकांतपुरा जहाँ सारी कन्याएं निवास कर रही थी उनके भवन से निकल जाता है। अब यहाँ पे थोड़ा व्याकरण देखेंगे हम। विलोक्य व्युपसर्ग पूर्वक लुक धातु दर्शने और ल्यप प्रत्यय।
जैसे कभी आ जाता है प्रश्न कि विलोक्य में कौन सा प्रत्यय है तो आप इस तरीके से इसका उत्तर देंगे। और यहाँ पर आपकी है स्वाधीनो अयम जनः कुमारस्य को अत्रानुरोध। ये आपकी सूक्ति है। सूक्ति मैंने कहा था सुंदर कथन जिसे कहा जाता है कि महाश्वेत कादम्बरी कह रही है कि आप बड़े हैं मुझसे मुझसे आज्ञा लेने की क्या आवश्यकता है? ये मेरे स्वामी हैं, ये मुझे आज्ञा देंगे, ना कि मैं। ऐसा यहाँ पर भाव है कि जो हमसे बड़े होते हैं हम उन्हें आज्ञा नहीं देते, उनसे अनुग्रह करते हैं, इस तरीके का। तो ये सूक्ति है आपकी। दूसरी सूक्ति है आपकी सूक्ति बहुभाषिणः न श्रद्धन्ति लोग, बहुत अधिक बोलने वालों पर लोग विश्वास नहीं करते हैं। चंद्रापीड़ कह रहे हैं कि बार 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 अगर कहा जाए मैं ये हूँ, मैं वो हूँ, मैं, लोग अपनी आत्म प्रशंसा में बहुत लीन रहते हैं, लेकिन चंद्रापीड़ को यहाँ पर कम बोलने वाला और ज्ञाता बताया है। तो उन्होंने कहा है कि जो बहुत अधिक बोलते हैं उन पर श्रद्धा नहीं होती लोगों के, जनों की। इस प्रकार से ये भी आपकी सूक्ति है। और इस गद्यांश के प्रश्न उत्तर हैं आपके, ये देखेंगे आप। चंद्रापीड़ कम विलोक्य मंद स्मितम अकरोत्। चंद्रापीड़ किसको देखकर थोड़ा सा हंसते हैं? तो चंद्रापीड़ महाश्वेताया, महाश्वेताया वदनम माने मुंह को देखकर, विलोक्य माने देखकर, मंद स्मितम अकरोत् थोड़ा सा हंसते हैं, मुस्कुराते हैं। कादम्बरी गंधर्व कुमारान आहूय किम कथयति? कादम्बरी गंधर्व कुमारों को बुलाकर क्या कहती हैं? कादम्बरी कथयति यत प्रापयत कुमारम स्वाम भूमिम, कि महाराज को इनकी भूमि पर पहुंचा दो। कह कन्याकांतः पुरात निर्जगाम, कौन कन्याओं के घर से, कादम्बरी के घर से गए थे? तो चंद्रापीड़ः कन्या कन्यांकतः पुरात निर्जगाम। बहुभाषिणः का शब्द, बहुभाषण का शाब्दिक अर्थ लिखिए। बहुभाषण, एक एक शब्द को हमें यहाँ पे बहुत ही सूक्ष्मता से पढ़ना होता है, इसलिए मैं एक एक शब्द का आपको अर्थ बताती हूँ कि बहुभाषण का शाब्दिक अर्थ है बहुत अधिक बोलने वाला, अर्थात वाचाल। वाचाल की वाणी पर कोई भी विश्वास नहीं करता है। ये जन सामान्य से जोड़ा हुआ वाक्य है, इसलिए इसको सूक्ति का नाम दिया गया है, आपके पाठ्यक्रम में निहित है। अब इसके बाद क्या होता है कि सब लोग चले जाते हैं और प्रसंग है यहाँ पर कि अब उन्होंने आदेश दे दिया, कुमार चले गए। अब कादम्बरी की क्या अवस्था है उस भवन में, किस तरीके से कादम्बरी हैं, ये सब उसमें वर्णन है और कैसे कैसे कहाँ तक वो उन्हें छोड़कर आते हैं, पूरा एक एक छोटी छोटी भावनाओं को कवि ने दर्शित किया है। बिल्कुल प्राकृतिक वर्णन कि हमारे मनोभाव कैसे हैं, स्वाभाविक, ऐसा लगता है कि एक कथा सी हमारे सामने प्रकट हो रही है और धीरे धीरे ये हमारे कि अब क्या होगा, अब क्या होगा। हर कहानी का जो सुनने श्रोता और वक्ता का जो कथन होता है वो इसी प्रकार का होगा कि अब क्या होगा, मतलब जिज्ञासा बनी रहनी चाहिए आपके मन में। कादम्बरी अर्जवम अशेषा, कादम्बरी अर्जवम माने कादम्बरी को छोड़कर, अशेषा न शेष कोई भी वहाँ नहीं रहा, भवन में केवल कादम्बरी थी। ऐसे कन्या कन्यका जनः सारी लोग, तम व्रजंतम उनको राजा चंद्रापीड़ को जाते हुए आबहिस्तोरणात् घर तोरण से बहिर मतलब द्वार से बहिर बाहर तक अनुव्रजाव छोड़ने जाते हैं। जैसे हम सभी लोग कोई अतिथि आते हैं, भाई हमारे मुख्य मुख्यमंत्री आ गए या प्रधानमंत्री आ गए, तो हम सभी क्या होते हैं उनके सम्मान में उठते हैं और उनको बाहर तक अगर जाते हैं तो सभी खड़े होकर सी ऑफ करने जाते हैं, उन्हें अंतिम विदाई देने जाते हैं। इस प्रकार से यहाँ पर वर्णन है। निवृत्ते च कन्यका जने और लौट आने पर कन्यका जन के और कन, और लोग आ जाते हैं, लेकिन चंद्रापीड़ केयूरकेण उपनीतम, लेकिन चंद्रापीड़ को केयूरक के द्वारा तृतीय भक्ति वचन उपनीतम ले जाते हुए वाजिनम घोड़े पर, वाजिनम घोड़े पर द्वितीय भक्ति एक वचन आरूह्य चढ़ाकर और लोग लौट जाते हैं, लेकिन चंद्रापीड़ को केयूरक जो है घोड़े पर चढ़ाकर गंधर्व कुमारई तई अनुगम्य माना, गंधर्व कुमारों के साथ अनुगम्य माना उनका अनुसरण करते हुए कन्याएं लौट जाती हैं, लेकिन वो सब जाते रहते हैं। हेमकूटात निर्गत्य, हेमकूट पर्वत से निकलकर प्राप्य प्राप्त करते हैं महाश्वेताया आश्रम, हेमकूट पर्वत से निकल जाते हैं और प्राप्त करते हैं। महाश्वेता का आश्रम कहाँ है? अच्छोद सरस तीरे, अच्छोद तालाब के निकट पर है। सन्निविष्टम वहां पर, वहां पर अच्छी प्रकार से स्थित इंद्रायुध खुर पुटा पुटानुसारण, इंद्रायुध घोड़ा था चंद्रापीड़ का, जिसमें कि वो हर हर राजा का अपना घोड़ा था, जैसे महाराणा प्रताप का घोड़ा था। तो इसी प्रकार से उनके इंद्रा, एक प्रश्न होता है यहाँ पर कि चंद्रापीड़ के घोड़े का नाम क्या है, तो इंद्रायुध। तो उसके इंद्रायुध के खुर मतलब पैरों की जो है उसके अनुसरण करते हुए वो वहाँ पर आगतम माने आते हैं। आत्मना और अपने आप को स्कंधावारम अपश्यत, अपने आप को स्कंधावार अर्थात सेना के शिविर में देखते हैं, जहाँ पर उनके सभी लोग ठहरे हुए थे कि घोड़े के पैरों का अनुसरण करते हुए वहाँ पर आ जाते हैं। निवर्तिता शेष कुमारश्च, लौट जाते हैं सारे और कुमार। सानंदेन अपने आनंद के साथ, स कौतूहलेन कौतूहल के साथ, बड़े ही प्रसन्न है, उसके सविस्मयन विस्मय के साथ च माने और स्कंधवारा जनेन, स्कंदवारा, स्कंदवार में रहने वाले लोगों के द्वारा प्रणम्य मानः प्रणाम किए जाते हुए, जैसे कि महाराज आ गए, महाराज की जय हो जय हो, ऐसे कर का उद्घोष या उनको प्रणाम कर रहे हैं हाथ से, स्वभवनम विवेश, अपने भवन में चले जाते हैं। यहाँ पर भाव यह है कि कादम्बरी केवल महल में रह जाती है, सारी और जो दासियाँ हैं, सेवक हैं, वो उनको छोड़ने जाते हैं। और गंधर्व कुमार जो वहाँ पर हैं, वो राजा को घोड़े में बिठाकर उन बिठाते हैं और वहाँ तक अच्छोद सरोवर तक पहुँचाते हैं और वहाँ से इंद्रायुध नाम के घोड़े के पैरों का अनुसरण या घोड़ा लेके आकर राजा उससे अपने स्कंधावार में पहुँच जाता है। और वहाँ पर क्या होता है कि वहाँ पे भी क्या है, अलग-अलग भवन जैसे बने हुए होंगे, तो वहाँ पर अपने उस भवन में प्रवेश कर जाते हैं। ये यहाँ पर वर्णन है। कन्यका जनः कम व्रजंतम आबहिस्तोरणात् अनुव्रजात। कन्यकाएं जन जो सेविकाएं हैं वो कहाँ तक उनको छोड़ने के लिए बाहर आबहिस्तोरणात् कहाँ तक जाती, किसको छोड़ने जाती हैं? कन्यका जनः चंद्रापीड़म व्रजंतम, चंद्रापीड़ को आबहिस्तोरणात् तोरण से बहिर मतलब बहुत दूर तक, जहाँ पर हमारा द्वार बंधा तोरण कहते हैं, द्वार का जो हम लगाते हैं, आम के पत्ते लगाते हैं, कभी हमारे यहाँ महोत्सव होता है तो बंधन द्वार इसे कहते हैं, उसे तोरण, उसके बाहर तक जाती हैं, हम मुख्य द्वार पर उसको लगाते हैं, अनुव्रजाव जाती हैं। केन उपनीतम वाजिनम, किसके द्वारा घोड़ा लाया गया? तो केयूरकेण, केयूरक के द्वारा उपनीतम लाया गया घोड़ा। स्कंदवारः कुत्र स्थितः, स्कंदवार कहाँ था राजा का? वो था अच्छोद सरस तीरे, अच्छोद सर, तालाब के निकट। महाश्वेता महाश्वेता आश्रम कुत्र आसीत्? महाश्वेता का आश्रम कहाँ था? पुनः पुनः ये प्रश्न आता है। महाश्वेतायाः आश्रमः अच्छोद सरस तीरे आसीत्। तो ये छोटे छोटे प्रश्न आते हैं, भाव विन्यास होता है एक एक शब्द को, इसलिए आपको पूरा एक एक अक्षर सह पढ़ाया जाता है कि ताकि आपको परीक्षा में कोई भी दिक्कत ना हो, आप पढ़ें स्वाद। क्या करते हैं अब वो स्कंदवार में तो पहुंच गए हैं राजा चंद्रापीड़। अब वहाँ अपने भवन में क्या-क्या उनके मन में एक मानसिक चिंतन होता है, आध्यात्मिक मानसिक, तो मानसिक चिंतन चल रहा है राजा चंद्रापीड़ का। तो वो क्या है, तत्र माने वहाँ पर, वैशंपायन, वैशंपायन के द्वारा पत्र लेखया च सह, वैशंपायन और पत्रलेखा के साथ, वैशंपायन उनका मित्र है और पत्रलेखा सेविका है उसके साथ, एवं महाश्वेता इस प्रकार से महाश्वेता, एवं कादम्बरी इस प्रकार से कादम्बरी, एवं इस प्रकार से मदलेखा, एवं एवं केयूरकः केयूरक, इत्यने इत्यनैव कथया, दिवसम आ नैषेत इस इनकी कथाओं से सारा दिवस बिता देता है कि जब हम कहीं जाते हैं तो आकर बताते हैं वहाँ पर ये ये हुआ था। तो राजा चंद्रापीड़ बता रहे हैं कि महाश्वेता की कथा महाश्वेता के बारे में बताया, कादम्बरी के बारे में बताया, मदलेखा के बारे में बताया उन्होंने, केयूरक के बारे में बताया और ऐसे बात करते करते पूरा दिन ही व्यतीत कर दिया क्योंकि उत्साहित हैं वो। तामेव कादम्बरी, उस कादम्बरी को चिंतयतः चिंता करते हुए जागृत एवं जगाम रात्रि कादम्बरी का चिंतन करते हुए उन्होंने पूरी रात्रि जैसे बिता दी कि रात भर राजा के मस्तिष्क में प्रेम उत्पन्न हो चुका है और वो अपनी प्रेम, प्रेमिका का स्मरण कर रहे हैं। अप्रेध्यु और दूसरे दिन समुपस्थिते भगवती रवौ अप्रेद्यु दूसरे दिन उपस्थित होने पर सप्तमी भक्ति एक वचन, भगवती सप्तमी भक्ति एक वचन, रवौ उपस्थित होने पर रवि माने सूर्य भगवान के इकारांत शब्द है ये। दूसरे दिन सूर्य भगवान के उदित होने पर अस्थान मंडपात अपने सभा भवन में से सहसे अचानक ही प्रतिहारेण सह प्रतिहारेण से प्रतिहारी के साथ प्रविशंतम प्रवेश करते हुए केयूरकम केयूरक को ददर्श देखा। तभी वो अपनी सभा में बैठे हुए थे कि तभी क्या हुआ कि अचानक से एक प्रतिहारी के साथ, दूत के साथ उन्होंने केयूरक को आते हुए देखा। आगे देखिए क्या होता है। दूरादेव और दूर से ही कृत प्रमाणम, दूर से ही प्रणाम करके एनम ए ही ए ही बहुत खुश हो गए, दूर से ही प्रणाम किया और यही यही आइए आइए इत्युक्त्वा ऐसा कहकर गाढ़ आलिंग, आलिंगनम, बहुत तीव्रता से बहुत प्रेम से क्या करते हैं, उनका आलिंगन करते हैं, उनके गले मिलते हैं। आत्मनः समीपे एव और अपने पास ही समुपावेशित और अपने पास ही उनको बिठा लेते हैं कि अब जो है रात भर जो है चंद्रापीड़ कादम्बरी के बारे में सोच रहे हैं, वहाँ का जो दिन बिताया था उन सारी क्रियाकलापों के बारे में सोचे थे <laughs> और सुबह जब दूसरे दिन जब हुआ तो उनकी सभा के बीच में ही केयूरक वहाँ पहुँचते हैं। तो उनको क्या करते हैं, अपने पास बिठा लेते हैं, पहले प्रेम पूर्वक लाते हैं और फिर ये अतिथि स्वागत करने का एक तरीका है कि राजा भी इतने सज्जन हैं कि उन्हें इन संस्कारों का ज्ञात है। प्रपृच्छ और पूछते हैं ससखी जनान देवी कादम्बरी सखियों, अपनी सखियों के
साथ स्थित कादम्बरी की कि भाई उसकी सारी यही सहेलियाँ ठीक हैं, वो ठीक हैं। भगवती महाश्वेता जय और भगवती महाश्वेता के बारे में पूछते हैं। इति इस प्रकार से असौ तु और वह तो अद्य कुशलनी, वो कहता हाँ वो आज ठीक हैं, याम एव देवः, जैसे आपने कहा था। पृच्छति इति अभिधाय ऐसा कहकर पूछते हैं, कादम्बरी प्रतिहतानि, कादम्बरी के द्वारा भेजे गए अभिज्ञानानि, अभिज्ञान, अभिज्ञानानि ज्ञान जानने की वस्तुएँ जिनसे हम जाना जाए कि हाँ ये वहीं से आया है या ये भेंट दी है एक तरीके की। अदर्शयत दिखाते हैं क्या क्या दिखाते हैं क्या क्या भेजा है कादम्बरी ने। कोई जब हमारा प्रिय होता है, एक परंपरा है कि हम जब किसी के घर जाते हैं तो उसके लिए भेंट लेके जाते हैं और जब वहाँ से हम आते हैं तो वो भी हमें अवश्य ही कुछ न कुछ देते हैं, क्योंकि ये हमारा अतिथि सत्कार करने का एक नियम है। तो ऐसे ही महाश्वेता ने उनके पास भेजा तो क्या क्या भेजा? मरकत हरंती, मरकत के से भी हरी, व्यपनीतन च पुंगी फलम मरकत से भी हरे रंग की क्या है? पुंगी फलम अर्थात सुपारी के, सुपारी को भेजा। सुख कपोल पांडुलानी, मैना के समान पीले रंग वाली तांबुल दलानी, तांबुल मतलब पान के पत्तों को भेजा। तो इसका मतलब ये व्यतीत होता है कि जहाँ बाणभट्ट रहते थे वहाँ पान अधिक होता था या तांबुल से उन्हें अधिक स्नेह था। मृग दाम मद, मोद मनोहर मलय जवी लेपेन, और मृग के मृग के उससे मनोहर जो है मृग की भी कस्तूरी से भी ज़्यादा सुगंधित क्या भेजा उन्होंने, एक लेप भेजा। इस प्रकार से वो कह रहे हैं कि जब वहाँ केयूरक गया तो उसने कहा कि कैसी है, उन्होंने कहा हाँ वो कुशल है, आप जब से आए हैं बहुत ठीक है। फिर उनके बारे में बताता है कि कादम्बरी ने तुम्हारे लिए ये ये भेजा है। पहले है उनके द्वारा प्रस्तुत की गई भेंटें देते हैं, उसके बाद कहते हैं अब्रवीच कहते हैं अंजलिना, अंजलि के द्वारा देवम अर्चयति, अंजलि के द्वारा देव को अर्चन करती हैं कादम्बरी। महाश्वेता च कुशल वचसा, और महाश्वेता कुशलता को पूछती हैं। नमस्कारेण च मदलेखा, और नमस्कार किया है मदलेखा ने। संदिष्टम च तव महाश्वेता, और महाश्वेता के द्वारा कहा गया है धन्या खलु, धन्य है वे, ते येषां न गतो असि चक्षुपोर विषयम, चक्षुयोर विषयम, कि वो धन्य है जिनके चक्षुओं के सामने आप उपस्थित नहीं हुए हैं, क्योंकि आप में इतना आकर्षण है कि हम विरह से व्याकुल हो गए हैं। इस प्रयंती और याद करते हैं खलु निश्चित रूप से जना सभी लोग हम गंधर्व लोक में रहने वाले व्यतीत दिवसाय बीते हुए दिनों के लिए याद करते रहते हैं कि राजा चंद्रापीड़ कैसे थे। इधर राजा चंद्रापीड़ भी याद कर रहे हैं उन सब लोगों को, उधर के लोग भी उन्हें याद कर रहे हैं। त्वया वियुक्तम तुम्हारे बिना,
नि विनिवृत्त महोत्सवमिव वर्तते सा गंधर्व राजनगरम। त्वया तुम्हारे बिना, तुम्हारे से हीन होकर नष्ट हो गए हों जैसे वहाँ के महोत्सव, ऐसा लग रहा है ये गंधर्व राजनगरम की राजा चंद्रापीड़ वहाँ से आए हैं जब से तो वह गंधर्व राजभवन कैसा लग रहा है कि सुनसान लग रहा है और कोई उत्साह ही नहीं बचा लोगों में। तो क्या होता है जब किसी का प्रिय कहीं चला जाता है, जैसे हम घर पे जाते हैं और हमें अपनी माता नहीं मिलती है तो भी हमें घर अजीब सा लगता है, या किसी प्रेमिका को उसका प्रेमी नहीं मिलता है घर में जाके तो भी उसे अजीब सा लगता है, मतलब विरह का अनुभव होता है यहाँ पर। तो वो कह रही कि ऐसा हो गया कि सुनसान हो गया है। और ये आपकी सुक्ति भी है कि तुम्हारे बिना ये सारे उत्सव महोत्सव जितने भी हैं, हमारी भारतीय संस्कृति उत्सवों से युक्त है कि हर समय हमारे अंदर उत्साह बना रहे। इसके लिए भारतीय परंपरा में, हिंदू परंपरा में हर मास, हर उसमें एक ना एक आपका उत्सव होता ही है, महोत्सव होता है, त्योहार होता है। इस तरीके से कि मनुष्य में एक उत्साह का भाव बना रहे, उसमें एक कुंठा ना आए। अब जैसे अभी था कि भाई सब लोग कोरोना से बहुत परेशान थे, लेकिन उसी चीज़ को प्रधानमंत्री जी ने ऐसे मोड़ा कि आज आप थालियाँ बजाओ, आज आप दीपक जलाओ, आज आप ऐसा कीजिए, तो हम लोगों को ऐसा लगा कि हम कहीं ना कहीं पूरे देश से जुड़े हुए हैं। तो ऐसे ही उत्सव का एक माहौल दिया कि आदमी जो है इस तरीके की घटनाओं से व्यथित ना हो। जानासि च माम, और जानती हो मुझे, कृत सकल परित्याग, और तुम मुझे जानते हो कि मैंने सब कुछ त्याग दिया है, और क्या है, मैं एक तपस्विनी हूँ, तो भी तथापि तो भी अकारण पक्षपातिनम, तो भी अकारण ही पक्षपात के बिना ही मैं क्या कर रही हूँ, भवंतम दृष्टुम इच्छति मे हृदय, आपको देखने की इच्छा कर रहा है मेरा हृदय, मैं तपस्विनी हूँ जो कि मैंने संसार त्याग दिया है, अपने प्रेमी की, मेरी प्रेमी की मृत्यु हो गई थी और मैं उसके लिए तपस्या कर रही थी, पुनः जन्म हो महाश्वेता ये कह रही हैं, लेकिन आप जब से आए तो मेरा भी मन आपको देखने की इच्छा कर रहा है। अपीचे और भी बलवत अस्वस्थ शरीरा, और क्या हो गई है, बहुत ही अस्वस्थ शरीर वाली हो गई हैं कादम्बरी। क्यों हो गई हैं कादम्बरी अस्वस्थ शरीर वाली? ये विरह अग्नि बहुत ही अलग होती है कि व्यक्ति इसमें स्वस्थ होते हुए भी ऐसा हो जाता है कि कादम्बरी को राजा चंद्रापीड़ की बहुत याद आ रही है, इसलिए वो क्या हो रही हैं, अस्वस्थ हो गई हैं। और क्या कर रही हैं उस वाली अवस्था में जब वो उन्हें याद कर रही हैं, स्मरति स्मरण कर रही हैं, चय माने और स्म, इसमें राननम, कामदेव के समान आनंद आपके मुख को, स्मर कल्पम त्वाम, और निरंतर आपकी ही चिंता करती हैं, कामदेव के समान सुंदर आपके मुख का ही स्मरण कर रही हैं। अतः इस कारण से कि कादम्बरी स्वस्थ हो जाए, इसलिए पुनः दोबारा आने से अर्हसी हरिये, इनके किसे इमाम इस कादम्बरी के संभावितुम, इस कादम्बरी के सारे कष्टों को हरिये और हम सबको भी लाभान्वित कीजिए। अवश्यम सो सोडव्या चेयम, अवश्य ही सहन करने योग्य, चेयम माने यह, कदर्थना कुमार, यह यह आग्रह तुम्हारे द्वारा अवश्य ही सुना जाना चाहिए कि हम आपके कारण कैसे हैं, हमारा नगर कैसा हो चुका है, उत्सवों से हीन हो चुका है, यहाँ पर कभी मन नहीं लग रहा है, इस तरीके का भाव है। भवस्सु जनितेव जनयति, भवस्सु जनि सुजनितेव, आपकी सज्जनता के कारण, क्या कह रहा है केयूरक, आपकी सज्जनता के कारण राजा सज्जन है। अब सारा संदेश तो केयूरक कह रहे हैं ना किसी की दूसरे की बात को, तो वो कह रहे हैं कि आपकी सज्जनता के कारण जनयति उत्पन्न हो रहा है मेरे अंदर अनुचितेन संदेश संदेश प्रागल्भ्यम, कि मैं अनुचित, जबकि राजा के सामने ऐसे बोलने की हिम्मत नहीं है, लेकिन आप सज्जन हैं और आप भी कादम्बरी से प्रेम करते हैं, इस कारण से मैं ये धृष्टता कर रहा हूँ कि आपके सामने ये सारा वर्णन मैंने बता दिया है, जबकि मुझे नहीं बताना चाहिए। इति इस प्रकार से उक्त्वा माने कहकर एषः देवस्य शयने विस्मृतः हारः, और ऐसा कहकर चुप हो जाते हैं और कहता है एष माने यह देवस्य भगवान चंद्रापीड़ के शयने सैया पर विस्मृत हार, जो आपका यह हार है जो कि आप अपनी सोने की पलंग पर छोड़ आए थे, इत्युत्तरीय पटांतर, ऐसा कहकर दुपट्टे से निकाल कर संयतम उनको तत्विमुच्य उसको देता है। किसको देता है? चामर ग्रहण्या, जो चामर डुला रही है राजा के इधर उधर, राजा है तो कोई चामर डुला रहा है, कोई कुछ कोई कुछ, तो ये कहते हैं कि आप इस हार को छोड़ गए थे जो कि दुपट्टे में है, उसको वो क्या करते हैं, चामर डुलाने वाली सेविका को देते हैं, करे स्थापित उनके हाथों में समर्पित कर देते हैं। इसी के साथ इसके प्रश्न उत्तर हैं आपके। पहला प्रश्न है केयूर चंद्रापीड़ केयूरकम किम प्रप्रच्छ, चंद्रापीड़ ने केयूरक से क्या पूछा है ना। चंद्रापीड़ पृच्छति यत कथया कथय केयूरक किंचित कुशलिनी ससखी जना देवी कादम्बरी भगवती महाश्वेता च। केयूरक ने क्या, चंद्रापीड़ ने केयूरक से कहा कि पहले ये बताओ कि देवी कादम्बरी और महाश्वेता ठीक हैं। केयूरकः किम निवेदयति, केयूरक ने क्या निवेदन किया। कम निवेदयति, केयूरक किसके सामने कहता है, केयूरकः चंद्रापीड़म निवेदयति, चंद्रापीड़ को कहते हैं। का अंजलिना
का अंजलिना देवम अर्चयति, कौन अंजलि के द्वारा देव की अर्चना करती है? कादम्बरी अंजलिना देवम अर्चयति। तांबुल का शाब्दिक अर्थ लिखिए। तांबुल का शाब्दिक अर्थ है पान, जो कि खाते हैं। धन्यवाद। इसी के साथ आप सारे इसको स्वाध्याय करेंगे, पढ़ेंगे और इनके भावों को लिखेंगे, अपनी कॉपियों में लिखिए, पाठ्यपुस्तक में लिखिए, उन्हें देखिए, जहाँ समस्या हो उन्हें आप अपनी किताबों से भी पूर्ण कर सकते हैं।